नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ मनीषा। धर्म गंगा में आज हम बात करेंगे शंख की, दक्षिणावर्ती शंख की। कहते हैं कि दक्षिणावर्ती शंख दुर्लभ होता है, चमत्कारी है घर में रखने पर इससे मिलने वाले परिणाम। धार्मिक ग्रंथों में दक्षिणावर्ती शंख से जुड़े कई ऐसे प्रसंग मिलते हैं जिनमें इस शंख से जुड़े चमत्कारों का जिक्र है। माना जाता है कि घर में इसे रखने पर धन धान्य में वृद्धि होती है। तो आइए जानते हैं क्या महत्व है दक्षिणावर्ती शंख का। आमतौर पर शंख और उसकी ध्वनि को काफी शुभ माना गया है। पूजा पाठ या शुभ कार्यों में इसकी ध्वनि सुनने का विधान है। वैसे तो सभी तरह के शंख बेहद पवित्र होते हैं और घर में इन्हें रखने पर शुभता आती है, लेकिन एक शंख ऐसा भी है जो अगर आपको मिल जाए तो अत्यंत शुभदायक और समृद्धिवर्धक होता है। यह शंख है दक्षिणावर्ती शंख। दक्षिणावर्ती इसीलिए क्योंकि इसका मुख दाईं ओर खुलता है। पूजा पाठ में उपयोग होने वाला शंख आमतौर पर वामावर्ती होता है। इनकी उपलब्धता बहुतायत रहती है, अर्थात ये बहुत मात्रा में मिल जाते हैं, लेकिन दक्षिणावर्ती शंख बहुत ही कम मिलते हैं। तो क्या है इनका धार्मिक महत्व? तो इस शंख की गणना दुर्लभतम की श्रेणी में की जाती है। मार्कंडेय पुराण में इस बात का वर्णन है कि माँ लक्ष्मी को यह शंख अत्यंत ही प्रिय है। माना जाता है कि दक्षिणावर्ती शंख माता लक्ष्मी के साथ ही समुद्र मंथन से निकला था, इसलिए यह धन की देवी माँ लक्ष्मी का पसंदीदा है। यह भी माना जाता है कि घर में इसे रखने पर धन धान्य में वृद्धि होती है। धार्मिक ग्रंथों में दक्षिणावर्ती शंख से जुड़े कई ऐसे प्रसंग मिलते हैं जिनमें इस शंख से जुड़े चमत्कारों का जिक्र है। अगर बात वास्तुशास्त्र की करें तो उसके अनुसार इसे घर में रखने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इसके साथ ही बलशाली शत्रुओं पर भी विजय प्राप्त होती है और किसी तरह की अनहोनी, भय और दूसरे तरह के बुरे प्रभावों से भी मुक्ति मिलती है। तो घर में इस शंख को यानी कि दक्षिणावर्ती शंख को रखते समय क्या रखे ख्याल? दक्षिणावर्ती शंख को घर में एक आम वस्तु की तरह नहीं रखा जा सकता। इसमें घर में रखने के लिए कुछ नियम बताए गए हैं। अगर आपको यह किसी भी तरह मिल जाए तो सबसे पहले इसे रखने के लिए कोई भी एक साफ धातु का बना पात्र ले लें। अगर यह चांदी का हो तो अति उत्तम है, परंतु ना होने पर किसी भी धातु का ले सकते हैं। इसके बाद लाल रंग का एक छोटा सा टुकड़ा पात्र में बिछा लें। अब गंगा जल लेते हुए इसे दक्षिणावर्ती शंख के मुख में भरें। इसके बाद इसे लाल कपड़े पर रखते हुए घर के मंदिर में रख दें। शुक्रवार को माँ लक्ष्मी के दिन इस शंख की खास तौर पर पूजा करनी चाहिए। तो आशा करते हैं ये धर्म गंगा में जो आज दक्षिणावर्ती शंख के महत्व के बारे में हमने आपको जानकारी दी, आपके लिए अत्यंत उपयोगी होगी और आपके गुड लक को लेकर आएगी। तो मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक सुनते रहिए Radio Hindustan और करते रहिए अपना काम।